Hello friends, very good morning to all of you. दोस्तों आज डेट है एक अप्रैल 2019। देखते हैं Current affair news में कौन कौन सी न्यूज़ इंपॉर्टेंट है हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। सबसे पहले बुक्स की बात करते हैं। बहुत सारे बच्चे कह रहे हैं कि सर आपने बुक्स के लिए बताया था, कुछ चीज़ें हमें बुक्स में नहीं मिल रही हैं। देखो हिस्ट्री के लिए मेजरली बहुत सारे लोगों ने मुझे को मैसेज किया। देखो हिस्ट्री के लिए आपने मैंने बताया था कि आपको क्या करना है। एंशियंट मिडाइवल के लिए आर एस शर्मा, सतीश चंद्रा मैंने बताई थी, मिड और आपको मॉडर्न इंडिया के लिए, ठीक है, आधुनिक भारत के लिए मैंने आपको दो किताबें वैसे बताई थी, ठीक है। पहला स्पेक्ट्रम जो राजीव अहीर की किताब है, और दूसरा मैंने बताया था आपको बिपिन चंद्रा। आप इन दोनों में से कोई भी बुक्स ले सकते हैं, ठीक है। बिपिन चंद्रा ले लीजिए या तो फिर आप राजीव अहीर की स्पेक्ट्रम ले लीजिए। दोनों में से कोई एक बुक लीजिए, ऐसा नहीं कि आपको दोनों परचेज करके पढ़ना है। बहुत सारे लोग होते हैं जो दोनों लेके पढ़ते हैं। रीज़न वो होता है कि उनको मतलब कुछ लैंग्वेज की प्रॉब्लम हो जाती है, अगर बिपिन चंद्रा में नहीं समझ में आ रहा तो स्पेक्ट्रम का रेफरेंस ले लेते हैं। अगर आप अगर आप सक्षम है दोनों बुक खरीदने में तो आप दोनों ले सकते हैं। अदरवाइज़ मैं आपसे यही कहूँगा कि आप एक बुक को लेके पढ़िए। अगर आपके पास पुराने एडिशन की है तो कोई भी दिक्कत नहीं है, आप उसको लेके पढ़ सकते हैं। अगर आपने अभी तक नहीं परचेज़ किया है तब मैं आपको कहूँगा आप लेटेस्ट एडिशन ही परचेज़ करिएगा, क्योंकि कभी कभी थोड़ी चीज़ें ऐड हो जाती हैं। अगर आपके पास पुराने एडिशन की, अगर आप चाहते हैं नया एडिशन खरीदना तो बेशक आप खरीद सकते हैं, और आपके पास अगर पुराने एडिशन की तो किसी को आप डोनेट भी कर सकते हैं, राइट। उसके अलावा बात करते हैं देखो भारत दो हज़ार उन्नीस की। मैं भारत दो हज़ार उन्नीस के पहले बात कर लेता हूँ। बहुत सारे बच्चे कह रहे हैं सर इसके इंपॉर्टेंट टॉपिक बता दीजिए। दोस्तों आपको मैंने कल बताया था कि एक्सीडेंट हो जाने की वजह से पैर में इतना दर्द है कि मतलब बहुत ही ज़्यादा मुश्किल से मैं ये वीडियो भी बना पा रहा हूँ और बोलने में भी थोड़ी सी दिक्कत हो रही है, तो हो सकता है आपको अभी भी मतलब सब कुछ ठीक नहीं लग रहा होगा। बट ये है कि ये देखो मैं आपको जितने भी टॉपिक्स हैं इंपॉर्टेंट ना वो सारा एक एक करके भी बता दूंगा, ठीक है। मुझे एक एक दो दिन का टाइम दे दीजिए, मैं सारे टॉपिक्स डिटेल से देख के आपको डिटेल डिटेल में बता दूंगा कि उसमें कौन कौन से टॉपिक्स से क्या क्या पढ़ना है, ठीक है। तो मुझे अभी एक्चुअली ऑनलाइन परचेज़ करना पड़ेगा तो मैं उसको परचेज़ कर लूँगा, तो मैं उसके बाद पढ़ना पड़ेगा, एक बार पर देखना पड़ेगा, तो ओवरव्यू देखने के बाद मैं आपको कल या परसों उसको बता दूंगा डिटेल में, ठीक है। तो आपको भारत दो हज़ार उन्नीस में क्या क्या टॉपिक्स पढ़ने हैं और कहाँ कहाँ पढ़ना है मैं आपको डिटेल में इसकी सॉफ्ट कॉपी में दिखा दूंगा आपको, ठीक है। उसके देखो अच्छा एक चीज़ और है, जिसको सॉफ्ट कॉपी परचेस करनी हो ना, ये देखो आपको प्ले स्टोर में मिल जाता है। गूगल का जो आप गूगल प्ले आता है ना, गूगल प्ले करके आता है, उसमें भी आपको ये सॉफ्ट कॉपी मिल जाएगी। अगर आप पहली बार परचेस करेंगे तो हार्डली ये सॉफ्ट कॉपी इसकी दस से पंद्रह रुपये की आपकी पड़ेगी अगर आप सॉफ्ट कॉपी परचेज करते हैं तो। अगर आप हार्ड कॉपी नहीं पढ़ पढ़ सकते हैं तो आप इसको गूगल प्ले से भी पढ़ सकते हैं, बट ये कि वो वहाँ से किताब आप डाउनलोड नहीं कर सकते, बस जाके पढ़ सकते हैं, ठीक है। जो जिनको सॉफ्ट कॉपी भी खरीदना होगा तो आप सॉफ्ट कॉपी भी खरीद सकते हैं। अब देखो बात करते हैं, देखो मैंने बताया था हिंदू कुश, आपका पामीर का पठार और आपका कुनलुन माउंटेन, ये इंडिया का जो ऊपर वाला पार्ट है वहाँ पे पाई जाती है। उसके बाद मैंने तीन रेंज बताई थी, काराकोरम रेंज, लद्दाख रेंज और जास्कर रेंज। इसका सीक्वेंस बहुत बार पूछ लेता है कि सबसे ऊपर कौन सा है, उसके बाद कौन सा है, उसके बाद कौन सा है। तो याद रखिएगा काराकोरम, लद्दाख, जास्कर, ठीक है।
आगे बढ़ते हैं। अरावली रेंज मैंने बताया था कि आपका राजस्थान से लेकर कहाँ तक, दिल्ली तक फैला हुआ अरावली की पहाड़ियाँ। विंध्यन रेंज, सतपुड़ा रेंज मैंने बताया था। छोटा नागपुर का पठार आपका जो है छत्तीसगढ़ और छत्तीसगढ़ छत्तीसगढ़ और रायपुर वाले इलाके में आ जाता है, ठीक है। और यहाँ पे देखो तीन बड़ी फेमस सी पहाड़ियाँ हैं, गारो, खासी, जयंतिया, ये मेघालय में आती हैं, तो ये भी आप याद रखिएगा। और देखो नागा हिल्स नागालैंड में है, तो ये नागा मतलब जो देखो जो जो नाम पे ही पड़े उसको हमें याद करने की जरूरत नहीं है। जैसे उड़ीसी नृत्य की बात करते हैं, हमें ये नहीं रटना बैठ के कि उड़ीसा के उड़ीसी नृत्य है, उड़ीसा का उड़ीसी नृत्य है, क्योंकि उस नाम में उड़ीसी आ गया, ठीक है। तो ऐसे ही है, जैसे नागा हिल्स आ गया तो नागालैंड का है, तो ऐसे आप ये पॉइंट्स आप आपको ये सारी चीज़ें रटने की जरूरत है ही नहीं, क्योंकि उसमें पहले ही नागा आ गया, तो ऐसे बस आपको याद रहेगा वो। दूसरा ये कि ऐसे क्वेश्चन बनते भी नहीं है, क्योंकि वो थोड़े ईजी भी हो जाते हैं लोगों को, इसलिए इसमें से क्वेश्चन बनता नहीं है, ठीक है। और देखो सबसे मतलब सबसे बड़े माउंटेन एवरेस्ट की देखो माउंटेन सबसे बड़ा है, ठीक है, आठ हज़ार आठ सौ अड़तालीस, कहीं कहीं आठ हज़ार आठ सौ पचास मीटर की ऊंचाई मिल जाएगी। उसके बाद जो सेकेंड हाईएस्ट पीक है वो के टू है, तो माउंट के टू। अब आपको बात करें कहाँ पे ये, अब अगर हम माउंट केटू की बात करें तो माउंट केटू देखो भारत के पास जो लैंड है ना भारत का, ये इतना है, इधर आप, आपका एक्साई चीन है, इधर आपका पीओके है, पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर जिसको बोलते हैं, तो ये पाकिस्तान के पास है। तो ये केटू जो है ना ये पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर में जाता है, ठीक है। तो ये पॉइंट भी याद रखिएगा आप, बहुत सारे लोग को नहीं पता होगा। भारत दो हज़ार उन्नीस की बातें कर ली हमने, तो दोस्तों बस एक या दो दिन का वेट करिए, मैं आपको इंपॉर्टेंट इसके सारे टॉपिक बता दूंगा। जो लोग अन अकेडमी प्लस पे पढ़ना चाहते हैं वो रेफरल कोड ये यूज़ करेंगे, आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा। अब देखो भारत की प्रमुख झीलों की बातें कर रहे थे, तो झीलों में देखो जम्मू कश्मीर की झीलें हमने देख रखी है, उड़ीसा का देख रखा है, राजस्थान देख लिया हमने, महाराष्ट्र, सिक्किम, उत्तराखंड, ये सारे झील हमने देख लिया था कल भी। देखो अब आपको क्या करना है, इसको एटलीस्ट दिन भर में एक बार पाँच मिनट तो टाइम निकाल सकते हैं। अगर ये पाँच मिनट आप निकालते हैं तो ये मान के चलिएगा आपका एक क्वेश्चन तो सही हो जाएगा। UPSC में एक क्वेश्चन आने की प्रोबेबिलिटी बहुत ज़्यादा होती है इस लेख से। जैसे दो हज़ार अठारह की बात करें तो कड़ाई कुनाल पूछ दिया था, वो आता है आंध्र प्रदेश में शायद, हाँ, तमिलनाडु में, सॉरी तमिलनाडु में। आपको कोडाई कनाल पूछ लिया था, कोडाई कनाल लेक मैनमेड होता है कैसे, देखो उसका नाम भी था कनाल, कनाल मतलब ये कृत्रिम झील है एक तरह से, ठीक है। तो ये कृत्रिम झील मतलब क्रिएट किया हुआ झील है, जिसको कोडाई कनाल के नाम पूछ लिया था कि ये कहाँ पे है और मतलब कैसा मैनमेड झील कौन सा इसमें से, ऐसे एग्जाम्पल चार दे रखे उसने पूछ लिया था, तो इसका आंसर था कोडाई कनाल। देखो अब झीलों से अगर बात करें दो हज़ार सत्रह के, दो हज़ार सत्रह में पुलिकट के बारे में पूछ रखा था कि पुलिकट की सीमाएं किन किन राज्यों से लगती है, तो याद रखिएगा, इसलिए मैंने यहाँ पे लिख रखा है, देखो आंध्र प्रदेश में भी और तमिलनाडु में। तो पुलिकट का जो सीमा लगता है दोनों में लगता है, मेजरली आंध्र प्रदेश में है, थोड़ा सा इसका हिस्सा नीचे का देखेंगे आप तो तमिलनाडु से भी लगता है। अब बात करें देखो केरल की, तो अष्टमुडी, वेम्बानाड, मैंने ये दोनों झीलें बता दिया था, इसको कयाल भी कहते हैं, याद रखिएगा। कर्नाटक में बेलांदूर, चंडीगढ़ में सुखना, चंडीगढ़ में सुखना है तो मतलब चंडीगढ़ देखो आपको बात करें तो हरियाणा के भी कैपिटल है और पंजाब की कैपिटल है, तो अब दोनों राज्यों में भी कह सकते हो एक तरह से। मणिपुर में लोकटक झील, ये भी मैंने बताया था, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। मध्य प्रदेश में है आपका ऊपर झील, और यूपी में गो गोमत, कीथम, ये देखो इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। तो बस ये मैंने इसलिए सबसे लास्ट में डाला, तो आप ये भी नहीं पढ़ेंगे तो चल जाएगा, ये भी नहीं पढ़ेंगे चल जाएगा, ये भी नहीं पढ़ेंगे चल जाएगा। ये तीन अगर स्टेट आप नहीं पढ़ते हैं तो कोई दिक्कत नहीं। हाँ, लेकिन अगर इस स्टेट की तैयारी कर रहे हैं आप, सपोज करिए मध्य प्रदेश की तैयारी करते हैं या उत्तर प्रदेश की तैयारी करते हैं या पंजाब की तैयारी कर रहे हैं, तो आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। बाकी तमिलनाडु की झीलें मैंने बता दिया था, पुलिकट और कोडाई कनाल, ये आपके लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और उसके अलावा काली बेली आ जाता है, राइट। और उत्तर प्रदेश की बात, सॉरी हिमाचल प्रदेश की बात करें तो मैंने बताया था रेणुका, गोविंद सागर, पराशर, चंद्रताल, ये एटलीस्ट चार आपको शुरू के लेक तो पता ही होने चाहिए, ठीक है। सूर्यताल और सूरजताल, अगर सूरज सूरज सूर्य सूरज जहाँ भी आ गया तो हिमाचल में ही आएगा, ठीक है, तो ये चीज़ याद रखिएगा। अब आगे बात करें तेल, तेलंगाना में तो हुसैन सागर और नागार्जुन, तो ये दोनों याद रखिएगा। आंध्र प्रदेश की बात करें तो कोलेरू और आपका पुलिकट, यही दोनों इंपॉर्टेंट है, तो यही दोनों आपको याद रखना है। हाँ, आपको कुनबुन याद रख सकते हैं, बट मेरे हिसाब से इंपॉर्टेंट उतना नहीं है, आपको कोलेरू और पुलिकट याद रखना है, ठीक है। तो लगभग लगभग हमने सारे देखो लोग लेख देख लिए दोस्तों। तो आज के बाद जब हम अगली बार पढ़ेंगे, जब सेकेंड अप्रैल को पढ़ेंगे, तो वहाँ पे हम कुछ और नया ऐड करेंगे, ठीक है। तो कुछ ना कुछ हमेशा ऐड करते जाएंगे। अब देखो हम समितियाँ भी कुछ, अब मोस्ट प्रोबेबली हो सकता है हम अगली बार से समितियाँ ऐड करेंगे, ठीक है। क्योंकि देखो समितियों से ना एक बार उसमें भी एक क्वेश्चन एटलीस्ट बन जाता है, तो समितियां भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट होती है। समितियां मतलब जैसे पूछ देता है कि केलकर समिति किससे रिलेटेड है, ठीक है, सिंचाई से रिलेटेड है, फाइनेंस से रिलेटेड है, ऐसे क्वेश्चन हर बार लगभग लगभग एक क्वेश्चन बन जाता है। इवन अगर आप कोई स्टेट का पीएससी एग्जाम दे रहे हैं, public service commission of state का जो होता है वो दे रहे हैं, तो उसमें तो हर बार एक एक दो क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, तो वो भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। तो कल से दोस्तों हम वो ऐड करेंगे समितियाँ, ठीक है। अब देखो डैम्स तो हम पढ़ ही रहे हैं, डैम्स की बात कर ले तो देखो सतलज पे मैंने बताया था भाखड़ा नांगल डैम सतलज सतलज रिवर पे है। और देखो ये हिमाचल प्रदेश के बिलासपुर में भी है, और रूपनगर जिसको रोपड़ बोलते हैं ये पंजाब में है, ठीक है। तो देखो पंजाब में भी आपको भाखड़ा नांगल डैम मिलेगा और हिमाचल प्रदेश में भी भाखड़ा नांगल डैम मिलेगा, तो ये चीज़ याद रखिएगा, ठीक है। उसके बाद याद रखिएगा रंजीत सागर, ठीक है, ये डैम कहाँ पे है, रावी नदी पे है, तो ये भी याद रखिएगा, ये इंपॉर्टेंट है। और इसमें सतलज याद है। पंजाब में ये दो नदियाँ जो है आपके लिए इंपॉर्टेंट हैं। धामसाल पढ़ सकते हैं बट इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। उसके अलावा बात करते हैं देखो सतलज रिवर मैंने बता दिया। रावी की बात करें देखो चमेरा रिवर है, ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। उसके बाद ब्यास की दोनों महाराणा प्रताप सागर डैम और पंडोह डैम, ये दोनों इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ये सारी सारी नदियाँ कहाँ पे हैं, ये हिमाचल प्रदेश में है, ठीक है। डलहौजी में है आपका चमेरा डैम, महाराणा प्रताप सागर कांगड़ा में है, और आपका ब्यास रिवर जो ब्यास रिवर में बनी है पंडोह डैम, ये आपका मंडी में है, ठीक है। मंडी डिस्ट्रिक्ट का नाम है, मंडी वो सब्जी मंडी वाला मंडी की बात नहीं कर रहे हम, मंडी एक डिस्ट्रिक्ट है हिमाचल प्रदेश का, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, देखो अब मिट्टियों की बात करें तो मिट्टियों के देखो अब हम लास्ट टाइम पढ़ रहे हैं, कल से ये भी हम हटा देंगे इसमें से, ठीक है। तो आप एक बार स्क्रीनशॉट लेके रखना चाहें तो अपने पास स्क्रीनशॉट लेके रख सकते हैं, बार बार आपको रिवीजन में बहुत ही ज़्यादा हेल्प करेगा।
हाँ, एक चीज़ और अभी मेरे को जस्ट याद आया, बहुत सारे लोग कह रहे थे सर आप जो इसका PDF है ना वहाँ पे डाल नहीं रहे हैं। रीज़न ये है कि देखो अभी मैं गाँव आ गया हूँ दोस्तों, जब से चोट लगा है, तो इसकी वजह से क्या है कि यहाँ पे अब जब आप मोबाइल के डाटा से अगर कुछ भी अपलोड करते हैं तो बाय डिफ़ॉल्ट गूगल जो ड्राइव है वो नहीं ले रहा है। मैंने बहुत सारी सेटिंग्स उसकी चेंज करके देखी, बट वो पता नहीं कुछ प्रॉब्लम्स हो रही है उसके साथ, तो कुछ एरर आ जा रहा है और वो अपलोड नहीं हो पा रहा है। तो देखो Telegram Channel पर मैं डाल दूँगा दोस्तों, ठीक है। ये वीडियो मैं Telegram Channel पे, मतलब इसका जो वीडियो का PDF है इसका मैं Telegram Channel पे डाल दूंगा वहाँ पे, तो प्लीज़ अगर आप Telegram Channel पे जाके वहाँ से भी आप डाउनलोड कर लीजिएगा, ठीक है। कुछ दिन की बात है, होपफुली तीन से चार दिन आपको एडजस्ट करना पड़ेगा, उसके बाद सब कुछ चीज़ें सही हो जाएगी। I am back to Delhi हो जाऊँगा तो सारी चीज़ें आसान हो जाएंगी, ठीक है। तो ठीक है, बट ये हम देखते हैं। तो देखो भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद के द्वारा नई दिल्ली में, इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है और आठ तरह की मिट्टियाँ इनके द्वारा बताई गई। कौन कौन सी? पर्वतीय मिट्टी, जलोढ़ मिट्टी, काली मिट्टी, लाल मिट्टी, लेटराइट मिट्टी, मरुस्थली मिट्टी, पीट एवं दलदली मिट्टी और लौड़ी मिट्टी। आपको इतना याद नहीं रखना, शुरू के चार से पाँच अगर मिट्टियाँ याद रखते हैं और टोटल कितनी मिट्टियाँ हैं ये याद रखेंगे, आपका काम निकल जाएगा। अब देखो मिट्टियों में सबसे ज़्यादा जो पाई जाती है जलोढ़क मिट्टी पाई जाती है, उसके बाद लाल मिट्टी पाई जाती है, उसके बाद काली मिट्टी और लेटराइट मिट्टी। 43% पाई जाती है जलोढ़क मिट्टी। जलोढ़क मिट्टी देखो ये वाले जो प्लेन्स वाले एरिया होते हैं ना, ये वाले होते हैं, सबसे उपजाऊ भूमि में यही होती है, तो ये भी याद रखिएगा। जो भारत की मिट्टियाँ होती है उसमें तीन तरह की चीज़ों की कमी पाई जाती है, ह्यूमस, नाइट्रोजन और फास्फोरस की कमी पाई जाती है, तो ये पॉइंट्स भी याद रखिएगा। और बात करते हैं देखो इंडिया के, तो इंडिया के देखो स्टेट मैंने बता रखा था, उसका कैपिटल बता दिया था आपको, कैपिटल का पड़ोसी कैपिटल कौन है ये भी मैंने बता दिया था, सॉरी कैपिटल नहीं मतलब स्टेट का पड़ोसी स्टेट कौन सा है वो बता दिया था, किस स्टेट की सीमाएं विदेशी देशों से लगती है ये भी मैंने डिस्कस कर लिया था आपसे, और कौन कौन से राज्य है जिनकी सीमाएं समुद्री सीमाएं लगती हैं तो ये भी आपको पता होना चाहिए। टोटल नाइन स्टेट है, कौन कौन से स्टेट है आपको ये काउंट करना पड़ेगा, प्लस कौन से स्टेट है जिसको ईस्ट में भी लगता है वेस्ट में भी लगता है, मतलब ईस्ट में भी लग रहा है और वेस्ट में भी लग रहा है, ठीक है। देखो UPSC ने एक बार क्वेश्चन पूछ दिया दो हज़ार सत्रह में शायद पूछा कि कौन कौन से ऐसे राज्य भारत के जो ईस्टर्न स्टेट, ईस्टर्न मतलब ईस्टर्न एक तरह से सागर से लगे हुए हैं, ठीक है। तो बहुत सारे लोगों ने क्या किया, गुजरात बोला, ठीक है, महाराष्ट्र को बोला, गोवा को बोला, कर्नाटक को बोला और केरला को बोला। सबने पांच वाले ऑप्शन पे टिक कर दिया, लेकिन एक्चुअल में कितने थे, छः। आप बात सोच रहे हो यूटी नहीं, उन्होंने राज्यों की बात कही थी। देखो ये तमिलनाडु है ना, तमिलनाडु का भी पार्ट आपका इधर भी आता है और इधर भी आता है, तो जब भी आप काउंट करेंगे अगर एक साइड का पूछता है तो इधर सिक्स हो जाएगा और इधर आपका कितने हो जाएंगे, देखो तमिलनाडु एक दो तीन चार, इधर चार हो जाएगा, टोटल आप जोड़ेंगे तो दस आएगा, लेकिन एक्चुअली में नौ है। क्यों? क्योंकि तमिलनाडु दोनों साइड शेयर करता है। अगर ईस्टर्न साइड की बात करें तो इधर भी आता है, वेस्टर्न साइड की बात करें तो इधर भी बॉर्डर शेयर करता है। तो अगर आपसे कभी पूछ दे कि जो हमारा ईस्टर्न साइड का जो सागर से जितने राज्य शेयर करते हैं बॉर्डर कौन कौन से कितने हैं, तो अगर आपसे पूछ दे तो इधर चार बोलेंगे आप, अगर वेस्टर्न साइड से पूछ दे तो आप सिक्स बोलेंगे, न कि पाँच, ठीक है। तो ये चीज़ें याद रखिएगा। लेकिन टोटल अगर सीमाओं की बात करें तो टोटल नौ राज्य है जिनकी सीमाएं समुद्र से लगती है, ये चीज़ याद रखिएगा।
अब बात करते हैं दोस्तों मिनरल वाले राज्यों की, तो देखो राजस्थान, मध्य प्रदेश, झारखंड, छत्तीसगढ़, उड़ीसा, कर्नाटक और आंध्र प्रदेश, ये टोटल सेवन स्टेट हैं जहाँ पे मिनरल्स पाए जाते हैं, ठीक है। तो ये पॉइंट्स आप याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद दोस्तों बोलिविया के दौरे पे है। तो बोलिविया कहाँ पे आपको ये पता होना चाहिए, ठीक है। अब मैंने बताया था कि देखो कोई भी देश का राष्ट्रपति कहीं भी जाता है, चाहे राष्ट्रपति जाता है, चाहे उपराष्ट्रपति जाता है, चाहे प्रधानमंत्री जाता है, नॉर्मली क्या करते हैं हम पर्यावरण को, पर्यावरण के समझौते करते हैं, मतलब पर्यावरण को बढ़ाने की, पर्यावरण के साथ साथ पर्यटन को बढ़ाने की बातें करते हैं, प्लस आर्थिक सहयोग की बातें करते हैं, द्विपक्षीय व्यापार की बातें करते हैं। ये सारे पॉइंट्स मैंने आपको बहुत पहले बताया भी है, ठीक है। जो लोग नए लोग जुड़े हैं उनको मैं बता देना चाहता हूँ, देखो जो हमारे देश के कोई भी प्रधानमंत्री होता है, चाहे उपराष्ट्रपति होता है, चाहे राष्ट्रपति होता है, मेजरली यही सारे, मतलब जो एक तरह से आप कह सकते हैं जो ट्रीटियाँ साइन की जाती हैं यही सारी की जाती हैं। पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए बातें की जाती हैं, आर्थिक सहयोग की बातें की जाती हैं, फ्री ट्रेड एग्रीमेंट की बातें की जाती हैं, रक्षा सहयोग की बातें की जाती की जाती हैं, या तो फिर कह सकते हो गुप्त संधियाँ की जाती है जिसमें हम इंटरनली अपने डॉक्यूमेंट्स और चीज़ें शेयर कर सकें, ये सारी चीज़ें इसमें की जाती हैं, ठीक है। तो ये सारे पॉइंट्स याद रखिएगा। अगर बोलिविया के राष्ट्रपति की बात करें तो ईवो मोरेल्स आइमा है, तो ये भी याद रखिएगा, ठीक है। जो लोग SSC वगैरह स्टेट PCS की तैयारी करेंगे उनके लिए थोड़ा सा इंपॉर्टेंट हो जाता है। अब देखो बोलिविया देख लेते हैं कहाँ पे है। तो देखो बोलिविया आप एक तो साउथ अमेरिका कंट्री है, तो आपको सबसे पहले तो ये पता होना चाहिए कि साउथ अमेरिका की कंट्री है बोलिविया। अब मैंने आपको बताया था कि कैसे आप साउथ अमेरिका की जो लैंडलॉक कंट्री है उसको याद रखेंगे। मैंने बताया था बीपी, ब्लड प्रेशर से याद रखेंगे, बोलिविया और पराग्वे। अब बोलिविया के देखो, अब आपसे UPSC कैसे क्वेश्चन पूछ सकता है, बोलिविया से क्वेश्चन ऐसे पूछ लेगा कि बोलिविया की सीमा समुद्र से लगती है, अटलांटिक ओशन से लगती है, पैसिफिक ओशन से लगती है, ऐसे क्वेश्चन बन जाएंगे, पहली चीज़। दूसरा ये कि जो इसके पड़ोसी देश हैं वो कौन कौन से हैं, तो आप देखेंगे तो इधर ब्राज़ील है, पराग्वे है, अर्जेंटीना है, चिली और पेरू है, ठीक है। अब देखिए दोस्तों मैपिंग मैंने आपसे पूरा कंप्लीट करा दिया था। मैपिंग मैंने नॉर्थ अमेरिका कराया था, साउथ अमेरिका कराया था, देन अफ्रीका कराया था, देन यूरोप कराया था, देन ऑस्ट्रेलिया, देन एशिया. उसके बाद हम इंडिया में हैं। हमने बताया था कि अंटार्कटिका और आर्कटिक के बारे में थोड़ा सा हम पढ़ेंगे लास्ट में, जब हमारा पूरा मैपिंग, इंडिया का मैपिंग खत्म हो जाएगा तो थोड़ा सा बेसिक्स डाल लेंगे इसके बारे में, अंटार्कटिका के बारे में डालेंगे क्योंकि यहाँ पर रिसर्च वर्क होते हैं तो उसके बारे में भी हम थोड़ा सा पढ़ेंगे। देखो जिन्होंने जिन जो लोग नए जुड़े हैं, अगर उन्होंने अगर ये कवर नहीं किया है तो ठीक है, आप परेशान ना होइए, आप ऑक्सफोर्ड एटलस ले लीजिए, ठीक है। हम बीच बीच में इसको पूरा डिस्कस करते रहते हैं, ठीक है। तो एक रिवीजन सेक्शन में चलाऊंगा आपको मई के आसपास, जिसमें जितने हमने करंट के पूरे वर्ल्ड के जितने करंट अफेयर पढ़े थे ना हमने जो मैपिंग के थ्रू, वो सारा का सारा मैंने PDF तो कंप्लीट कर रखा है, तो उस पर जल्दी मैं एक वीडियो बनाऊंगा, ठीक है। मैंने सारा PDF एक साथ ही मर्ज कर दिया पूरे, जिसने जो हमने छः से सात महीने के पिछले आए हैं, जितने भी मैपिंग से रिलेटेड आए हैं, सारा का सारा दोस्तों मैंने उस PDF को मर्जी कर दिया है। तो होपफुली वो शायद आधे घंटे एक घंटे का लेक्चर बनेगा, तो हो सकता है हम उसको दो पार्ट में कर लेंगे, तो थोड़ा सा छोटा छोटा वीडियो हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखिए बात करते हैं फकीम वन्यजीव अभ्यारण्य की। देखो फकीम वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ पे, सबसे पहले तो ये पता होना चाहिए नागालैंड में है। तो नागालैंड में एक पर्सन है, ठीक है, अम्बे अल दोस्तों इनका नाम है अलेम्बा यमचुंगर, ठीक है। अलेम्बा यमचुंगर एक पर्सन है ये, इनकी ये फ़ोटो है। तो एक फॉरेस्ट गार्ड है यहाँ पे आपका फ़कीम वन्यजीव अभ्यारण्य में। तो इन्होंने दोस्तों एक बहुत बढ़िया काम किया है, वन्य जीव जितने भी होते हैं यहाँ पे, ठीक है, जानवरों के संरक्षण के लिए और जंगल के संरक्षण के लिए बहुत ही ज़्यादा काम किया। अब कैसे काम किया उसकी बात करते हैं। नॉर्मली क्या होता है, जैसे आप फॉरेस्ट गार्ड हैं, फॉरेस्ट गार्ड मतलब आप जंगल में क्या है, गार्ड है, ठीक है। तो आपको काम क्या होता है कि आपको एक तो जंगल की देखभाल करनी, कोई पेड़ ना काटे, कोई आग ना लगाए, कुछ ऐसे काम ना करे, एक तो वो काम होता है। प्लस जो जंगल के जानवर हैं उसकी पोचिंग ना हो, मतलब उसका शिकार ना हो। तो इन दोनों चीज़ों से नॉर्मली ये लोग रक्षा करते हैं। तो इन्होंने बहुत ही अच्छे से अपना काम किया है, तो इसके लिए इनको Earth Day Network Star Award से सम्मानित किया गया है। और जो अवार्ड दिया जाता है दोस्तों, ये अमेरिका के अंतर्राष्ट्रीय पर्यावरण संगठन एक एनजीओ है उसके द्वारा दिया जाता है, ठीक है। तो ये पॉइंट्स आप याद रखिएगा, अमेरिका के अंतर्राष्ट्रीय पर्यावरण संगठन के द्वारा दिया जाता है। तो अब फ़कीम वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ पे है, तो फ़कीम वन्यजीव अभ्यारण्य याद रखिएगा नागालैंड में है, ठीक है। तो इतनी पॉइंट्स आपको याद रखना। मेजरली देखो हार्नबिल आपको पता है नागालैंड की फेस्टिवल भी मनाते हैं, हार्नबिल फेस्टिवल दिसंबर में, ठीक है। तो इनका एक हार्नबिल देखो ऐसा दिखता है, तो मेजरली ये हार्नबिल के लिए भी बहुत बहुत ज़्यादा फेमस है ये अभ्यारण्य। तो आपसे देखो ये क्वेश्चन बन सकता है कि फ़कीम वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ पे, क्योंकि ये नॉर्मली बहुत ही कम चर्चा में होता है, उतना इंपॉर्टेंट नहीं होता, क्योंकि छोटा सा मतलब छः सौ बयालीस हेक्टेयर में ही है, तो बहुत बड़ा भी नहीं है ये, ठीक है। तो इसलिए आपसे ये क्वेश्चन इसमें बन सकता है फ़कीम वन्यजीव अभ्यारण्य के बारे में, क्योंकि इनके बारे में डायरेक्टली नहीं पूछ के ये फ़कीम वन्यजीव अभ्यारण्य के बारे में पूछ लेंगे कि कहाँ पे है, नागालैंड में है, तमिलनाडु में है, कर्नाटक में है, केरल में है। तो याद रखिएगा ये नागालैंड में है, ठीक है। अब बात करते हैं कॉफ़ी के पांच किस्मों को जो दोस्तों जीआई टैग दिया गया है, कौन कौन से किस्में आपको उसको बात कर लेते हैं। देखो कल ही मैंने आपसे डिस्कस किया था अराबिका और आपका रोबस्टा, तो ये कॉफ़ी की दो किस्में होती हैं और इसमें भी अलग अलग जैसे प्लेस पे जो पाई जाती है कि मतलब कॉफ़ी, तो उसके बारे में हम बात कर लेते हैं। जैसे बात करते हैं कुर्ग अराबिका कॉफ़ी, तो ये कर्नाटक में पाई जाती है, राइट। कुर्ग कुर्ग अराबिका कॉफ़ी कर्नाटक में पाई जाती है। देखो UPSC कैसे आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है, UPSC ये पूछ देगा कुर्ग, जैसे कुर्ग अराबिका जो कॉफ़ी पाई जाती है वो किस राज्य में पाई जाती है या कहाँ पे इसको जीआई टैग दिया गया, तो कर्नाटक में दिया गया, तमिलनाडु को, ऐसे आपसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। या तो मैच ऑफ द फॉलोइंग दे देगा कि इसमें चार चार कॉफ़ी के नाम दे देंगे और इधर से चार स्टेट के नाम दे देंगे, आप इसको मैच ऑफ द फॉलोइंग करिए, ठीक है, इसका मिलान करिए। तो ऐसे क्वेश्चन आपसे बन सकते हैं। अब वायनाड, वायनाड जैसे ही आ गया तो आपको कहाँ की याद आएगी, केरल की। देखो नाम में वायनाड, वायनाड आते ही केरल आ जाएगा, ठीक है। चिकम, अब देखो एक चीज़ और है, ये सारे ना डिस्ट्रिक्ट के नाम है, अराकू, बाबा बुदान, ठीक है, चिकम मंगलूर, ये सारे के सारे कहाँ डिस्ट्रिक्ट के नाम है। अगर इनको साउथ में लोग रहे होंगे उनको अगर डिस्ट्रिक्ट का नाम पता होगा तो ये इसका आराम से आंसर दे पाएंगे। आपको लग रहा होगा कि बहुत ही ये डिफिकल्ट है याद करना, लेकिन डिफिकल्ट नहीं है। देखो अराबिका तो मैंने कल ही बताया था, तो अराबिका और आपका रोबस्टा जहाँ पे नाम आ गया तो आपको याद आएगा कॉफ़ी का नाम है। और वायनाड, वायनाड डिस्ट्रिक्ट का नाम है केरल में। तो अगर आपको इतनी चीज़ें पता है तो आप इसको आराम से कर जाएंगे। वायनाड कहाँ पे है, केरल में है, तो आपको इतनी इससे पता लग जाएगा। कुर्ग कहाँ पे है, कर्नाटक में है। उसके बाद चिकम मंगूल मंग, मंगलूर कहाँ पे है, तो या ये भी आप देखिए कर्नाटक में है। अराकू कहाँ पे है, अराकू वैली कहाँ पे है, तो अराकू वैली आंध्र प्रदेश और आंध्र प्रदेश में है, ठीक है।
तो ये भी याद रखेंगे। प्लस उसके अलावा बात करें देखो बाबा बुदान, तो बाबा बुदान चिकमंगलूर, चिकमंगलूर क्या है, डिस्ट्रिक्ट है आपका, अभी तो जस्ट मैंने बताया आपको कहाँ का, कर्नाटक का, ठीक है। तो ये भी पॉइंट्स आप याद आराम से रख सकते हैं। तो देखो ये डिस्ट्रिक्ट्स हैं, अगर आप गूगल मैप यूज़ करेंगे तो आपको बहुत सारी चीज़ें मिल जाएंगी आराम से, तो ऐसा नहीं कि बहुत डिफिकल्ट है। अगर आप देखो तरीका वही है ना कि हमें कोई बताता नहीं है, हम क्या करते हैं उसको बैठ के रटते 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 रहते हैं और वो हमें याद नहीं होता। लेकिन आप अगर तरीके से याद करेंगे तो ये आराम से आपको याद हो जाएगा, ठीक है। तो इतना लोड नहीं लेना है, अगर याद होता तो अच्छी चीज़ है, नहीं याद होता तो उसके लिए बहुत ज़्यादा आपको परेशान नहीं होना है, ठीक है। अब बात करते हैं दोस्तों रेड क्रॉस सोसाइटी की। आह, थोड़ा सा पैर में दोस्तों पेन ज़्यादा हो रहा है, हाँ ठीक है। तो बात करते हैं वेनेजुएला की। तो इसमें देखो रेड क्रॉस सोसाइटी ने, रेड क्रॉस सोसाइटी की बात करेंगे। सबसे पहले रेड क्रॉस सोसाइटी क्या करने वाला है इसकी बात करते हैं। तो रेड क्रॉस सोसाइटी मदद करेगा वेनेजुएला की। अब वेनेजुएला की मदद क्यों करेगा, तो सबसे पहले वेनेजुएला की स्टोरी जानते हैं। इससे वैसे तो मैंने इसको बहुत ज़्यादा डिस्कस आपसे अच्छे से किया था। जब वेनेजुएला में आर्थिक संकट आया तो वेनेजुएला कहाँ पे है, दक्षिण अमेरिकी कंट्री है वेनेजुएला। ये रहा आपकी इसकी लोकेशन, इधर गुयाना, इधर आपका कोलंबिया और इधर ब्राज़ील से घिरा हुआ है, ठीक है। तो आर्थिक संकट जब आया, जब यहाँ पे चीज़ें महंगी होने लगी, तो यहाँ के जो राष्ट्रपति थे निकोलस मादुरो, ठीक है, इनके इस्तीफे के लेकर मांग बहुत ज़्यादा बढ़ने लगी। और जो, जो विपक्ष के नेता थे जुआन गाइदो, इन्होंने क्या किया, अपने आप को अंत आपको अंतरिम राष्ट्रपति घोषित कर दिया। तो राष्ट्रपति जब घोषित किया तो अमेरिका ने, यूरोपियन यूनियन ने इनको सपोर्ट कर दिया। जो गाइदो थे, जो विपक्षी नेता थे, इनको सपोर्ट कर दिया कि जो अभी के तत्कालिक राष्ट्रपति हैं, ठीक है, निकोलस मादुरो, वो महंगाई को कंट्रोल करने में कुछ भी काम नहीं कर पाए हैं, प्लस लोग बहुत ज़्यादा परेशान हैं। तो उनके लिए क्या है कि आप अगर राष्ट्रपति बनते हैं तो शायद सारी चीज़ें कंट्रोल में हो सकती है। आपको पता है कि जो वेनेजुएला है उसकी इकोनॉमी पूरा ऑयल बेस्ड है। इनकी जो ऑयल पाई जाती है बहुत अच्छी क्वालिटी की नहीं होती इन कंपेयर टू आपका अगर सऊदी अरब, यूएई की बात करें, इनकी इन कंट्रियों के कंपेयर में थोड़ी सी वो जो क्वालिटी होती है इनके ऑयल्स की, जो डीजल पेट्रोल हम यूज़ करते हैं क्रूड ऑयल्स की, तो वो बहुत ज़्यादा अच्छी नहीं होती, तो इसलिए थोड़े से सस्ते भी मिलते हैं ये, ठीक है। तो ये देखो इनके जब जब इनका ये आर्थिक संकट आया तो उसमें भी जो देश का खेमा था वो दो हिस्सों में बढ़ गया। पहला जो अमेरिका और यूरोपीय देशों को सपोर्ट कर रहे थे, जो विपक्षी नेता जुआन गाइदो को सपोर्ट कर रहे थे। दूसरा एक खेमा ऐसा भी था जैसे रूस, चाइना, ये लोग जो तत्कालिक राष्ट्रपति हैं, ठीक है, उनको निकोलस मादुरो को सपोर्ट कर रहे थे। अब रीजन क्या था कि चाइना ने बहुत सारे प्रोजेक्ट अपना निकोलस मादुरो के थ्रू क्या किया, इन्वेस्ट कर रखा है, मतलब स्टार्ट कर रखा है। और ये लोग जहाँ चाइना रूस दोनों एक एक दूसरे के साथ ही, ठीक है, जहाँ अमेरिका अगर आ गया तो अगर अमेरिका के विरोध में चाइना भी खड़ा हो जाता है और रसिया भी खड़ा हो जाता है। इन दोनों ने क्या किया, अपोज करना चालू कर दिया। तो उन्होंने इन दोनों ने सपोर्ट किया, रसिया और चाइना ने सपोर्ट किया जो अभी के प्रधान, जो अभी के राष्ट्रपति थे निकोलस मादुरो को। लेकिन बाकी देशों ने, बाकी देशों की बात करें तो अमेरिका, यूरोप, बहुत सारे और छोटे छोटे कंट्रियों ने जुआन गाइदो जो विपक्षी नेता था उसको सपोर्ट किया था। रीज़न ये था कि ये लोग अमेरिका अमेरिका और यूरोपीय देश कह रहे थे कि आपने क्या किया है कि जो महंगाई है उसको कंट्रोल नहीं कर पाए और जनता बहुत ज़्यादा परेशान है, तो आपको इस्तीफा देना चाहिए और जो आपके विपक्षी नेता है उनको आपको राष्ट्रपति घोषित करके और फिर से इलेक्शन कराना चाहिए। तो इन्होंने कहा कि नहीं नहीं, जब तक मेरा टेन्योर ख़त्म नहीं होता तब तक मैं आपको इलेक्शन करने नहीं दूंगा और नहीं करवाऊंगा। ये था। आप बात करते हैं भारत की, तो भारत का क्या नज़रिया था इसमें। भारत देखो मतलब दोनों स्टैंड लिया, ना इनके पक्ष में बोला ना विपक्ष में बोला। भारत बोला हमें भैया मतलब नहीं है, आप अपने हिसाब से करिए, ठीक है, हम जो भी होगा लास्ट में सबका सपोर्ट करेंगे, मतलब सबका साथ सबका विकास करेंगे। अब रीजन ये था, सपोज करो भारत राष्ट्रपति निकोलस मादुरो को सपोर्ट करता और इनकी सरकार गिर जाती, सत्ता में ये आते जुआन गाइदो, तो भारत के लिए थोड़ा अंटीपन हो जाता ना, और प्लस अमेरिका से भारत के रिश्ते खराब होते अगर भारत इनको सपोर्ट करता। अगर भारत जुआन गाइदो को सपोर्ट करता तो चलते ये सत्ता में रह जाते हैं और ये नहीं आते हैं, तो उसमें क्या है कि भारत के बहुत सारे प्रोजेक्ट वेनेजुएला में चल रहे हैं तो वो प्रभावित हो जाता है। और हम क्रूड ऑयल भी बहुत ज़्यादा आपको वेनेजुएला से खरीदते हैं, तो कहीं ना कहीं से हमें सामंजस्य बैठाना था। हमने क्या किया, ना हम उनके पक्ष में बोले ना उन दूसरे के पक्ष में बोले। तो कभी कभी क्या होता है ना, बोलना भी बहुत ज़्यादा अच्छा होता है। अब बात करते हैं रेड क्रॉस सोसाइटी की। तो देखो रेड क्रॉस सोसाइटी दोस्तों बहुत ही मतलब शानदार संस्था है। तो ये शुरू शुरू में जब बना था, मतलब अठारह के आसपास बना था, हेनरी ट्यूनेंट ने इसको इसकी स्थापना की थी। अठारह में हेनरी ट्यूनेंट ने इसकी स्थापना की थी। एक अंतर्राष्ट्रीय संगठन है ये, जिसका उद्देश्य क्या था कि मान, मानवीय ज़िंदगी और स्वास्थ्य का बचाव करना, ठीक है, मानवीय ज़िंदगी और स्वास्थ्य का बचाव करना। तो ये लोग क्या करते हैं, जैसे कोई युद्ध में पीड़ित हो जाता है तो उसकी सहायता प्रदान भी करते हैं ये लोग। और सबसे बड़ी बात है कि इस संस्था को तीन बार नोबेल प्राइज़ मिल चुका है, उन्नीस सौ सत्रह में, उन्नीस सौ चौवालीस में, उन्नीस सौ तिरसठ में। तो ये आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और इसका हेडक्वार्टर का है जिनेवा स्विट्जरलैंड में। तो देखो आपसे ये इसलिए देखो इंपॉर्टेंट है कि तीन बार किसी एक ही संस्था को नोबेल प्राइज़ मिलना भी बहुत बड़ी बात है। इन्होंने काम भी बहुत अच्छे से किया है। तो हर साल रेड क्रॉस दिवस भी मनाया जाता है आपका एट मई को। तो ये थोड़े से फैक्ट्स है इसके बारे में, अगर याद रख सकते हैं तो याद रखिएगा, ठीक है। अब देखो ब्रिटेन का एग्जिट ही, आप देखो पहले से जो लोग जुड़े हैं उनको तो समझ में आ रहा होगा ब्रेग्जिट क्या है, लेकिन जो नए जुड़े उनको मैं बता देता हूँ। यूरोपियन यूनियन है। अब यूरोपियन यूनियन क्या है, एक एग्जाम्पल है तो समझाता हूँ मैं आपको। सपोज करो भारत हो गया, इंडिया, ठीक है, नेपाल, भूटान, श्रीलंका और म्यांमार, मान लेते हैं ये पांच देश मान लेते हैं, इन्होंने मिलकर एक संगठन बना दिया। बोले कि हम कुछ भी व्यापार करेंगे तो ये आपस में करेंगे, और इसके लिए करेंसी बना दी जिसका नाम सपोज करो इन्होंने रख दिया कुछ भी, ए बी सी डी रख दिया, ठीक है, ये करेंसी का नाम रख दिया ए बी सी। अब जो भी कुछ खरीदते हैं, चाहे इंडिया से नेपाल जाता है, भूटान जाता है, म्यांमार जाता है, बांग्लादेश जाता है, ये करेंसी यूज़ करते हैं हम A B C A B C A B C A B C. एक दिन क्या हुआ, बांग्लादेश में झगड़ा हो गया लोगों में आपस में। लोगों ने कहा कि नहीं, हम ए बी सी करेंसी यूज़ नहीं करेंगे, जो हमारा बांग्लादेश का करेंसी है हम वो यूज़ करेंगे, ठीक है। उन्होंने बोला हम टका यूज़ करेंगे, हम ये ए बी सी वगैरह यूज़ नहीं करेंगे, और आप ये जो कंपनी बनी है पाँच लोगों की, इससे आप अलग हो जाओ, ठीक है। तो बांग्लादेश के लोगों ने कहा कि हम हमें अलग होना है, तो फिर क्या हुआ, बाद में ये लोग अलग हो गए, ठीक है। जब ये अलग हो गए तो ये ए बी सी से ए बी सी करेंसी भी यूज़ नहीं करेंगे, प्लस जो हमने संगठन बनाया था ये पांच लोग का, ये संगठन भी जिसका नाम हम समझ को कुछ भी दे, दे सकते हैं। जैसे ब्रिटेन में यही हुआ है कि यूरोप की बात करें तो यूरोप के टोटल अट्ठाईस देशों ने मिलकर एक संगठन बनाया जिसको नाम दिया इन्होंने यूरोपियन यूनियन। हम इसको देख सकते थे एशियन यूनियन, ठीक है, जैसे एशिया के पांच देश मिलकर यूनियन बना लिए तो ऐसे ही हम इसको दे सकते थे। जैसे जैसे बांग्लादेश के लोगों ने कहा हमें अलग होना है, हम इस, इसमें नहीं रहना है, तो सेम ऐसे ही अट्ठाईस देशों में एक ब्रिटेन है जिसने कह दिया कि यहाँ के लोगों ने कहा कि हमें इसमें नहीं रहना, हमें अलग होना है। तो बी आर ई से देखो ब्रिटेन है, सॉरी बी आर से ब्रिटेन है और एग्जिट, तो ब्रिटेन का एग्जिट होना ही इसको हमने नाम दिया है ब्रेग्जिट।
ठीक है। तो बेसिक फंडामेंटल याद रखिएगा कि बी आर ब्रिटेन हो जाएगा, एग्जिट से ब्रिटेन का एग्जिट होना, कहाँ से, यूरोपियन यूनियन से। अब हुआ ये था कि जो इनका एक आर्टिकल 50 है उसके तहत क्या है कि जब आपने ये मतलब कह दिया कि आपको अलग होना है, उसके बाद से देखो ये जो आया था 20 मार्च 2017 को आया था कि हम इससे अलग होंगे, ठीक है। अब जब कह दिया आपको तो दो साल के अंदर क्या होता है, बिल पारित कराना पड़ेगा आपको यूरोपियन यूनियन से अलग होने के लिए, लेकिन अभी तक ये लागू नहीं हो पाया है। थेरेसा मे ने तीन बार अपनी संसद में ये बिल लाया और ये तीनों बार रिजेक्ट हो गया, ठीक है। अब होता क्या है कि देखो अगर भारतीय संसद की बात करें तो भारतीय संसद में भी ऐसा होता है कि सरकार अगर कोई गवर्नमेंट कोई बिल लाती है, अगर वो लोकसभा में पास नहीं होता तो माना जाता है सरकार गिर जाती है और उनको बहुमत सिद्ध करना पड़ता है, राइट। सेम इनके साथ भी हुआ, जब ये पहली बार लाई बिल अपना रिजेक्ट हो गया, रिजेक्ट इन द सेंस बहुमत में नहीं आया, तो इनको फिर से इनके इनको अपनी बहुमत सिद्ध करनी पड़ी। लेकिन जो उनके नेता थे उन्होंने उनके साथ ही थे, मतलब बहुमत तो सिद्ध कर दिया इन्होंने, लेकिन बजट के जो निकलने का बाहर का जो प्रावधान था उसमें इन्होंने साथ नहीं दिया था। मैं एग्जांपल समझाता हूँ आपको, थोड़ा कन्फ्यूजिंग हो गया होगा यहाँ पे। देखिए सपोज करो इनकी सरकार में सौ लोग हैं, सौ मंत्री हैं। अब जब इस पर वोटिंग हुई ब्रेग्जिट निकलने के लिए, तो इसमें विपक्ष में वोट, मतलब इनके विपक्ष में वोट दे दिया लोगों ने, ठीक है। देखो निगेटिव वोट दे दिए लोगों ने सपोज करो साठ और पक्ष में वोट दिए चालीस, तो बिल पारित होगा नहीं, क्योंकि आपको कम से कम इक्यावन सीटें तो चाहिए ना, इक्यावन वोट तो चाहिए। तो इसके बाद कहा गया आपके पास तो गवर्नमेंट चलाने लायक है ही नहीं, आपके पास सरकार बहुमत में ही नहीं है, क्योंकि आपने बिल पास नहीं करा पाई। फिर जब इनको अपने मंत्रिपरिषद के साथ जब अपनी बहुमत सिद्ध करना पड़ा तो फिर इनके नेता जो थे लगभग इन्होंने पचपन लोगों ने इसका साथ दे दिया यहाँ पे और पैंतालीस लोग इनके विपक्ष में चले गए। तो यहाँ सरकार तो बच गई इनकी, लेकिन ब्रेग्जिट ब्रिटेन से ये एग्जिट ही नहीं कर पा रहे हैं। सबसे दिक्कत इनके साथ ये हो रही है। मुझे पता है थोड़ा सा कन्फ्यूजिंग हो रहा है, मैंने कुछ ज़्यादा डिटेल में बता दिया, बट सिंपल सा याद रखिएगा, ब्रिटेन का यूरोपियन यूनियन से अलग होना ही ब्रेग्जिट है, बस इतना ही पॉइंट्स आप याद रखिएगा। और ब्रिटेन की प्रधानमंत्री कौन है, थेरेसा मे है, बस इतना बेसिक पॉइंट याद रखिएगा। अगर आपको चीज़ें नहीं समझ में आएगी तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, बस इतनी पॉइंट्स याद रखिएगा आप। अब बात करते हैं सोलह साल की सबसे कम उम्र में जलवायु परिवर्तन के प्रभाव को रोकने के लिए आपका ग्रेटा थनबर्ग को नोबेल प्राइज़ के लिए नाम नामित किया गया दोस्तों। ये प्यारी सी बच्ची, इनकी फ़ोटो है, सोलह साल की, ठीक है। तो देखो इनको दो हज़ार उन्नीस के नोबेल प्राइज़ के लिए दोस्तों नामित किया गया। इन्होंने क्या किया कि पर्यावरण संरक्षण के लिए अपने संसद के सामने जाके हर फ्राइडे को बैठ जाया करती थी और उस पर मतलब उन्होंने कुछ लिखा था जो अगर आप मैं पढ़ूंगा तो हिंदी में पढ़ूंगा, ठीक है, जो उनकी लोकल लैंग्वेज में होती है वो आपको समझ में भी नहीं आएगा। तो उन्होंने लिखा था उस पर पर्यावरण को लेकर स्कूली बच्चों का धरना। तो सिंपल सा इनका ये था कि जो पेरिस क्लाइमेट एग्रीमेंट है ना, पेरिस पर्यावरण संधि है, उसके अनुरूप हमारे जो कानून वगैरह बनाए जाएँ, इसको लेकर इन्होंने हर फ्राइडे को धरना दिया दोस्तों। तो उसके बाद इन्होंने इनको नामित किया गया है आपको नोबेल प्राइज़ के लिए। देखो इनकी एज सोलह साल है। अब सत्रह साल की एज में मलाला यूसुफ जई को मिला था, जो पाकिस्तान की है, ठीक है, उनको मिला था सत्रह साल की एज में। तो ये भी हमने बहुत पहले पढ़ा था एक बार। तो इनको सत्रह साल की एज में दिया गया था। अगर इनको ये नोबेल प्राइज़ मिलता है तो सबसे कम उम्र के नोबेल प्राइज़ पाने वाली ये बच्ची हो जाएंगी, ठीक है।
सोलह साल की उम्र में। तो ये चीज़ याद रखिएगा, ठीक है। तो इतने जितने पॉइंट्स थे मैंने नाम बता दिया। ग्रेटा थनबर्ग नाम याद रखिएगा, ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए, ठीक है। ग्रेटा थनबर्ग, तो ये याद रखिएगा कि इनको स्वीडिश मतलब स्वीडन की है, तो इतनी इतनी ये पॉइंट याद रखिएगा, ठीक है। अब देखो कल मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था दोस्तों, सूचना और एवं प्रौद्योगिकी उद्योग को उद्योग युवा पीढ़ी तक पहुंचाने के लिए किसने यंग साइंटिस्ट प्रोग्राम युविका नामक लॉन्च किया है? तो ये आज लॉन्च किया था दोस्तों इसरो ने, ठीक है, मैंने कल आपको पढ़ाया भी था। और कैंडिडेट कनेक्ट और शेयर you wanted, आप किसको चाहते हैं उसको शेयर करिए और कैंडिडेट से कनेक्ट करने की बातें। तो ये दोनों जो लॉन्च किया था फेसबुक ने लॉन्च किया था दोस्तों। अब देखो अगर मेरे को इसमें नहीं पता होता, नहीं पता अगर मेरे को फिफ्टी फिफ्टी यूज़ करना होता है, मैं कैसे ऑप्शन को एलिमिनेट करता, अगर उसकी बातें करें तो देखो आप व्हाट्सएप पे कोई ऐड वगैरह आता है, कुछ ऐसे आते हैं चीज़ें नहीं आती हैं, तो व्हाट्सएप को लॉन्च करने का मतलब ही नहीं है। क्यों? क्योंकि व्हाट्सएप पे आपको कभी ऐड देखने को नहीं मिलता, व्हाट्सएप पे आपको कोई ऐसा ग्रुप देखने को नहीं मिलता जो मतलब व्हाट्सएप के द्वारा किया जाता हो। तो मैं इसको सबसे पहले अलग कर देता, ये ऑप्शन मेरे से कट जाता। अब बचता तीन ऑप्शन, या तो हम मैं कहता हूँ वन बाई थ्री मेरी प्रोबेबिलिटी है, मैं इसमें से कोई एक आग बंद करके टिक मार देता हूँ। लेकिन मैं अगर एलिमिनेट करना पड़ता तो मैं अमेजन को भी रिलेट करता। क्यों? अमेजन को हटाने का सबसे बड़ा रीजन होता है कि देखो अमेजन एक क्लाउड कंप्यूटिंग में काम करते हैं ये लोग। उसके अलावा देखो अगर आ, सबसे पहला अगर अमेजन के नाम ले तो आपको शॉपिंग वेबसाइट के नाम पे याद आता है, ठीक है, ई कॉम ई कॉमर्स साइट के नाम पे याद आता है आपको। तो मैं इसको भी एलिमिनेट करता, बचता आपका गूगल और फेसबुक। तो इसमें मैं फिफ्टी फिफ्टी खेलता। फिफ्टी फिफ्टी में मतलब ये है कि आप तो या तो गूगल हो जाएगा या तो फेसबुक हो जाएगा, या तो गूगल हो जाएगा या तो फेसबुक हो जाएगा। लेकिन उसमें भी थोड़ा सा आप सोचते हैं तो share you wanted candidate connect, ठीक है, मतलब लक बाई चांस भी कह सकते हो। अगर इसमें अगर एक, एक अगर इसमें कुछ भी और दे देता, इसमें सपोज करो इंस्टाग्राम दे देता तो, तो थोड़ा सा दिक्कत था। बट अगर मैं कहता हूँ अगर ऐसा होता तो, तो वहाँ भी फिफ्टी फिफ्टी यूज़ करते हैं, वन बाई थर्ड का ऑप्शन लेते हैं। बट देखो हम सबसे ज़्यादा चीज़ें कहाँ पे इसमें हम रहते हैं, गूगल पे रहते हैं या फेसबुक यूज़ करते हैं। तो शेयर you wanted, share हम कहाँ कर सकते हैं, गूगल पे करेंगे कि फेसबुक पे करेंगे। तो अगर आप ऐसे भी सोचते हो तो शायद यहाँ तक आप आराम से पहुँच जाते हैं। मतलब तुक्का भी मारते हो तो ऐसा तुक्का मारते जो सही हो। तो लोग, बहुत सारे लोग बोलते हैं ना गेस जो मार के सही करते हैं और उसका सही हो जाता है, उसका लक बहुत साथ देता है। लक एक्चुअली में दोस्तों लक ये नहीं, लक नहीं होता। लक फैक्टर कैसे काम करता है मैं आपको बताता हूँ। आपने कहीं ना कहीं वो चीज़ें पढ़ी होती हैं, आप सारी चीज़ों को ना जो बिखरी हुई चीज़ें होती हैं आप सबको एक साथ मर्ज करके उसको यहाँ पे इंप्लीमेंट करते हो, वही होता है आपका लक। जो आपको लक काम करता है ना कि मैंने को पता नहीं था बट मैंने सारे फैक्टर्स जितने मेरे को फैक्टर्स याद आ रहे थे उन फैक्टर को मैंने जोड़ के इस क्वेश्चन में लगा दिया और मेरा क्वेश्चन सही हो गया। यही होता है आपका एक्चुअल में लक, जिसको हम लक बोलते हैं ना, लक फैक्टर यही होता है। तो देखो युविका के बारे में मैंने जस्ट पढ़ लिया। अब बात करते हैं <clears throat> किस देश ने मल्लाह नामक विश्व की सबसे बड़ी सॉल्ट केव नामक गुफा खोजी थी, ये इजराइल था दोस्तों, मैंने कल आपको बताया था।
और ये आपके लिए क्वेश्चन थोड़ा सा नया था, मैंने ये वो पढ़ाया भी नहीं है। तो किस चुनाव आयोग द्वारा लोकसभा चुनाव में दिव्यांगों की मदद के लिए एनाजोरी पहल की शुरुआत की थी? अब देखो अगर ऑप्शन ऐसे रहते तो मैं नॉर्मली असम के साथ ही जाता। क्यों? क्योंकि राजस्थान में एनाजोरी ऐसे कुछ बनता नहीं है, बिहार में भी नहीं बनता है, उड़ीसा और थोड़ा सा असम में बनता है एनाजोरी समथिंग ऐसे नाम। तो मैं इसमें जाता भी तो असम के साथ जाता। वैसे एक्चुअली करंट करेक्ट असम तो इसका असम ही है, बट अगर मेरे को जाना होता तो मैं उड़ीसा या असम में से जाता, अगर मेरे को कुछ भी नहीं पता होता तो, क्योंकि थोड़ा नाम अलग हो जा रहा है ना। देखो एनाजोरी कुछ नॉर्थ ईस्ट जैसा समथिंग नाम आ रहा है, क्योंकि नॉर्थ ईस्ट में ऐसे लोगों के नाम होते हैं। नॉर्मली आपको राजस्थान, बिहार और आपको उड़ीसा में भी लगभग नाम उड़ीसा में मिल सकते हैं, बट उड़ीसा में भी थोड़े से चांसेस कम होते हैं। तो अगर ऐसे ऑप्शंस बने हैं तो मैं ऐसे ऐसे गेस करके ऐसे ऑप्शंस के साथ जाऊँगा जिसमें मेरे को कोई आंसर पता ही नहीं है। तो आपको ना पता होते भी आप क्या कर सकते हैं, ऑप्शन से आंसर तक पहुँच सकते हैं। ये चीज़ें याद रखिएगा। तो आपके लिए आज का पहला क्वेश्चन है, नोबेल प्राइज़ पुरस्कार के नाम ही सबसे कम उम्र की शख्सियत कौन है, उसका नाम बताना है। हाल ही में निम्न में से कॉफ़ी किस किस्म को जीआई टैग प्रदान किया गया है, तो मैंने वो अभी कुछ देर पहले ही बताया था दोस्तों आपको, तो आपको ये बताना है किस किस को दिया गया है। क्वेश्चन नंबर तीन की बात करें तो अवेस आइलैंड में पर्यटन योजना को अनुमति देने के लिए कानून संशोधन किया गया है, यह द्वीप कहाँ पे स्थित है, तो आपको ये बताना है। इसमें भी देखो अगर आप जो आप अगर नहीं पता है तब भी आप ट्रिक के थ्रू इसमें कोशिश करोगे निकालने के लिए तो आप फिफ्टी फिफ्टी एटलीस्ट यूज़ कर पाओगे। यहाँ पे मेरे हिसाब से आप फिफ्टी फिफ्टी यूज़ कर सकते हो अगर आपको नहीं पता होगा तो। ये थोड़े क्वेश्चन मैंने पुराने लिए हैं दोस्तों, क्योंकि अभी मार्च खत्म हो गया तो मार्च में बीच में जो एक दो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट आए थे तो मैंने उसको जस्ट ऐड कर दिया यहाँ पे। उसके बाद क्वेश्चन नंबर तीन की बात करें तो सर केंद्र सरकार ने किस नदी को कीरू जल विद्युत परियोजना को मंजूरी दे दी। मैं आपको हिंट दे देता हूँ कि जब ये जब पुलवामा अटैक हुआ इसके बाद से ये परियोजना को मंजूरी दी, दे दी गई थी, तो आप शायद आप कोरिलेट कर पाएंगे कि सिंधु की सहायक नदियाँ कौन सी है, उसके आसपास कौन सी नदी है, तो उसी नदी पे होना चाहिए, ठीक है। क्वेश्चन नंबर पाँच की बात करते हैं तो, तो इसमें देखो स्वच्छ सर्वेक्षण किस शहर को स्वच्छ स्वच्छ सर्वेक्षण 2019 के तहत सर्वाधिक स्वच्छ शहर का पुरस्कार दिया गया। लगातार कई सालों से ये दोस्तों इस शहर नंबर वन पे है, तो आपको ये बताना है, ठीक है। प्रधानमंत्री ने किस क्षेत्र में वन नेशन वन कार्ड जारी किया है, तो ये भी मैंने दोस्तों मुझे जहाँ तक याद आ रहा है मैंने ये सेकेंड और थर्ड सेकेंड और थर्ड मार्च के आसपास आपसे ये डिस्कस किया था, ठीक है। तो वन नेशन वन कार्ड किसके लिए जारी किया गया, असंगठित क्षेत्रों के लिए, बीमा के लिए, परिवहन के लिए, वृद्धावस्था पेंशन के लिए। तो प्लीज़ इसको कमेंट करके जरूर बताइएगा, ठीक है। तो थोड़ा सा आजकल दोस्तों हम डिले हो जा रहे हैं, रीज़न ये है कि सुबह सुबह मतलब जस्ट बहुत ज़्यादा पेन हो रहा है पैर में, तो अभी इंजेक्शन भी लग रहा है, दवा भी खा रहा हूँ, थोड़ा सा दिक्कत हो रहा है। तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि दोस्तों तीन से चार दिन प्लीज़ कॉपरेट करिएगा, ठीक है। जैसे ही मैं ठीक हो जाऊँगा तो सारी चीज़ें ठीक हो जाएंगी। और रही बात इंडिया दो हज़ार उन्नीस की, तो मैं कोशिश करूँगा दोस्तों आजकल मैं आपसे ये डिस्कस करने के लिए, क्योंकि आप लोग बहुत ज़्यादा लोग वेट कर रहे हैं, तो मैं नहीं चाहता कि आप लोग को मतलब मैं बीच मझधार में नहीं छोड़ सकता दोस्तों, क्योंकि मैंने शुरू में आपसे कहा था कि मैं आपको साथ लेके चलूँगा, तो सारी चीज़ें हम कवर करेंगे, ठीक है। तो एक एक से दो दिन का टाइम दीजिए, मैं आपसे भारत दो हज़ार उन्नीस डिस्कस करूँगा, ठीक है दोस्तों। तो आज के लिए दोस्तों बस इतना ही रखते हैं। आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया तो अपने दोस्तों के साथ लाइक से सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो। Thank you so much, have a great day.